नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे इस वीडियो में। टेस्टिकल, स्क्रोटम या अंडकोश बड़ी सेंसिटिव जगह होते हैं, आप सभी जानते हैं। हमारे टेस्टिकल्स में अगर प्रॉब्लम आएगी तो आपके स्पर्म काउंट की वैल्यू ख़राब होगी, आपकी फर्टिलिटी पर असर पड़ेगा। एक तरह से ये कहें कि ये हमारा मेन मेजर पॉइंट भी है और इसमें दिक्कतें नहीं आनी चाहिए। लेकिन होता क्या है, हम अपने लाइफ स्टाइल में, हम अपनी चीज़ों में कभी इन पर ध्यान ही नहीं देते और जब स्क्रोटम में, अंडकोश में प्रॉब्लम होने लगती है तब हमें लगता है यार हमने ऐसा क्यों किया कि हमने इन चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया। तो आज का ये वीडियो स्क्रोटम या अंडकोश की प्रॉब्लम से रिलेटेड ही है कि किन चीज़ों की वजह से आपको एक्चुअल में प्रॉब्लम होने लगती है। सबसे पहला होता क्या है कि आप जो खा रहे हैं, आज की जो लाइफ स्टाइल में आप खाना खा रहे हैं, खासकर आप नॉनवेज के बहुत आदी हो जाते हैं। नॉनवेज के शौकीन लोग नॉनवेज खाना इतना पसंद करते हैं कि उन्हें इसका अंदाज़ा ही नहीं होता कि बाद में हम इसको डाइजेस्ट कैसे करेंगे, इससे हमें क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको नॉनवेज को बिल्कुल बंद कर देना है। और अगर आप नहीं कर सकते हैं ना, तो आप बिल्कुल इसको बहुत लिटिल अमाउंट में लेना शुरू कीजिए, क्योंकि नॉनवेज से क्या हो रहा है, नॉनवेज आपके इंडाइजेशन की प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, आपको अपच, कब्ज़, कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम दे रहा है, आपको गेस्ट हैं वेरिकोसील की, ओलिगोस्पर्मिया की, एजोस्पर्मिया की, तो यूँ कहा जाए कि आपके स्क्रोटम के साथ आपकी फर्टिलिटी पर भी असर डाल रही हैं। तो आपको स्पेशली नॉनवेज को बिल्कुल अवॉइड कर देना है। साथ ही आपको पैक्ड फूड, प्रोसेस्ड फूड और ख़ास करके मैदा से बने प्रोडक्ट भी नहीं खाने। ये सारी चीज़ें भी आपके डाइजेशन के लिहाज से आपके लिए बिल्कुल ठीक नहीं हैं। ये भी आपको कॉन्स्टिपेशन दे रही हैं, आपकी कब्ज़ की प्रॉब्लम दे रही हैं और सबसे बड़ी चीज़ आपके कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम आपको कर रही है आपके स्क्रोटम और अंडकोश पर प्रभावित। तो आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल अवॉइड कर देनी है। अब बात कर लेते हैं कि हम जिम जाने के शौकीन हैं, हम जिम कर रहे हैं, हम रनिंग कर रहे हैं, हम साइकिलिंग कर रहे हैं, हम हैवी वेट एक्सरसाइज भी कर रहे हैं, लेकिन उस वक्त हम ध्यान नहीं देते कि हमें इस पर लंगोट या सपोर्टर का यूज़ करना चाहिए। और जब परेशानियां बढ़ने लग जाती हैं, जब स्क्रोटम में दबाव बनता है, उसमें इन्फ्लेमेशन आने लग जाता है, फिर आपको लगता है कि यार ये क्यों हुआ, हमने ऐसा क्या कर लिया कि जिससे हमें ये परेशानी हुई। उस वक्त हमने ये ध्यान नहीं दिया कि हमें इस पर सपोर्टर या लंगोट का यूज़ करना चाहिए था। तो ये एक बहुत बड़ी वजह होता है स्क्रोटम या अंडकोश की प्रॉब्लम के लिए। ज़माना बदल रहा है, जीवन शैली भी बदल रही है। आज कुछ व्यक्ति अगर अल्कोहल लेना पसंद करते हैं तो कुछ लोग ऐसे हैं जो लाइफ स्टाइल में सिंपल स्टेटस के लिए ड्रिंक करना शुरू कर देते हैं। तो ये दोनों ही चीज़ें बेहद ख़तरनाक हैं, चाहे आप अल्कोहल का सेवन करते हैं या आप अल्कोहल का शौकिया सेवन करते हैं। ये कर क्या रही हैं, ये आपकी फर्टिलिटी पर असर डाल रही हैं, आपके स्पर्म काउंट को लो कर रही हैं और स्पेशली आपके स्क्रोटम में प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। तो ड्रिंक क्या कर रहे हैं, हाइपर एक्टिवेट होने की वजह से आपके ब्लड में मिलकर तुरंत अपना काम और असर शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं आपको बैड इफेक्ट, बैड रिजल्ट्स धीरे-धीरे देखने को मिलते हैं। हमने अक्सर करके देखा है कि जब हम घर पे होते हैं तो हमें लैपटॉप को ना गोदी में या पैरों में रखकर काम करने की आदत होती है। खास करके कि अभी कोविड के दौरान आपने देखा होगा कि जब वर्क फ्रॉम होम रहा तो अक्सर करके हम सारे लोग लैपटॉप को अपने पैरों पर रख लेते थे, लेकिन हमने उस ये नहीं सोचा कि उस लैपटॉप पर हम काम कर रहे हैं अपने पाँव पर रखकर, तो इसका असर हमारे पास कैसे पड़ रहा है। इसका असर ऐसे हो रहा है कि जब आप लैपटॉप को अपने पाँव पर रखकर काम कर रहे हैं तो क्या है, स्क्रोटम के नज़दीक होने की वजह से उसमें जो हीट जनरेट हो रही है वो आपके स्क्रोटम को प्रभावित कर रही है, क्योंकि स्क्रोटम यानी अंडकोश का जो एक टेम्परेचर होता है वो मेंटेन्ड होता है। जब लैपटॉप पर आप इसके पास काम करेंगे तो ये ओवर हीटेड हो जाता है, टेम्परेचर गड़बड़ाएगा, यानी कि आपके स्क्रोटम की बीमारी का होना तय है। इस पर प्रेशर बनेगा, इसमें इन्फ्लेमेशन होगी, ब्लड सर्कुलेशन में दिक्कत आएगी, तो टोटली असर पड़ा लैपटॉप का पाँव पर रखकर काम करने से। तो कोशिश कीजिए कि आप लैपटॉप को दूर ही रखकर काम करें। अति हर चीज़ की बुरी होती है। आई होप आपको ये आज के इस वीडियो में समझ आ गया होगा। अगर आपको लगता है कि आप और भी इसके रिगार्डिंग हमसे सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमारे भारत होम्योपैथी डॉक्टर्स की टीम से संपर्क भी कर सकते हैं। नंबर्स आपके स्क्रीन पर हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।